And welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं हाथवे केबल्स को लेकर। सो गाइस, यहाँ पर रिजल्ट्स आ गए हैं और रिजल्ट्स में अगर देखा जाए तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स नहीं आए हाथवे केबल्स के, बट तभी भी गाइस अगर देखा जाए जितनी गिरावट इसमें आनी चाहिए थी उतनी नहीं आई है। बिल्कुल लोग इस पर भरोसा कर रहे हैं और ऐसा ही अगर भरोसा रहा ना तो बिल्कुल ये स्टॉक आग लगा सकता है। और गाइस मेरा भी एक ही सजेशन है कि आपको गलती से भी एक भी शेयर नहीं बेचना, क्योंकि गाइस यहाँ पर स्टॉक में जो फ्यूचर है ना, फ्यूचर काफ़ी ब्राइट है और स्टॉक के ऊपर यहाँ पर जियो, रिलायंस जियो का काफ़ी बड़ा हाथ है। और देखा जाए यहाँ पर काफ़ी बड़ा अलायंस होने वाला है आने वाले टाइम में हाथवे केबल्स और रिलायंस जियो का। और गाइस मुकेश अंबानी खुद इस कंपनी को ओन करते हैं तो बिल्कुल वो इसे यूज़ में लेने वाले हैं। और देखा जाए जो, अ, आलोक इंडस्ट्रीज़ में जो बड़ा स्पाइक हमें देखने को मिला तो हाथवे केबल में भी बढ़ने देखने को मिल सकता है। तो कहीं ना कहीं हल्की सी गिरावट आज काफ़ी स्टॉक्स में देखने को मिली है, काफ़ी स्टॉक, बट अगर हाथवे केबल में अगर देखो तो ज़्यादा गिरावट नहीं है और एफआई अपनी होल्डिंग बढ़ा रहा है तो एक अच्छी बात है। तो गाइस हाथवे केबल में आज काफ़ी कुछ बातें होने वाली है। और गाइस अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और गाइस यहाँ पर अगर एक चीज़ मैं बताऊँ, अगर आपने मेरे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है इंट्राडे कॉल्स के लिए तो बिल्कुल ज्वाइन कर लो। अगर आप लॉस में हो तो बिल्कुल आपका लॉस प्रॉफिट में कन्वर्ट होने में टाइम नहीं लगेगा। तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो वहाँ पर जाना, लिंक पे क्लिक करो और सीधा ज्वाइन हो जाना। तो हाथवे केबल के बारे में काफ़ी कुछ बातें होगी गाइस, तो बिल्कुल वीडियो को बिना स्किप किए आखिरी तक देख लो। तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो पब यहाँ पर एफ आई के साथ साथ पब्लिक का भी काफ़ी ज़्यादा भरोसा यहाँ पर दिख रहा है हाथवे केबल्स पे, जहाँ 2020 में three point three, thirty three percent की होल्डिंग थी पब्लिक की, जो दो हज़ार मार्च 2021 में बढ़ गई कितनी, 4.49%। यहाँ तक तो ठीक था। ज़्यादा कब बढ़ी, जून 2021 में कितनी बढ़ी है गाइस, 12.19% तक की जो होल्डिंग है यहाँ पर बढ़ गई है। और 13% तक की होल्डिंग बढ़ी 2021 में, सितंबर 2020 में बढ़ी। और देखा जाए तो दिसंबर 2020 में कितनी बढ़ गई है, तेरह पॉइंट तिरसठ के आसपास, तिरसठ, तेरह पॉइंट तिरसठ प्रतिशत के आसपास की होल्डिंग बढ़ गई है पब्लिक की भी। तो गाइस इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। और यही आगे अगर बढ़े तो होल्डिंग में अगर देखो तो एफआई की होल्डिंग भी काफ़ी तगड़ी बढ़ रही है। एफआई की होल्डिंग 2020 की अगर देखो दिसंबर 2020 की 2.14% के आसपास की गाइस यहाँ पर नज़र आ रही थी। वही गाइस 2021 की अगर मैं बात करूँ 3.28% तक की होल्डिंग है यहाँ पर 2021 मार्च में। और गाइस वही अगर देखा जाए यहाँ पर जून 2021 में कितनी होल्डिंग बढ़ी, 5.84% की होल्डिंग बढ़ गई थी जून 2021 में। और गाइस वही अगर बढ़े आगे तो सितंबर 2021 में अगर देखें तो 6.29% तक की होल्डिंग बढ़ी है। और वही गाइस अगर देखा जाए यहाँ पर अब दिसंबर 2020 में तो 6.59% तक की होल्डिंग बढ़ गई है यहाँ पर हाथवे केबल्स में। तो गाइस इस तरीके से अगर होल्डिंग्स बढ़ती रही ना तो बिल्कुल हाथवे केबल एक अलग मुकाम पे पहुंच सकता है। बट रिजल्ट्स के कारण भले ही इसमें गिरावट आई हो, बट ये, अ, बिल्कुल ये ऊपर की ओर जो गिरावट है जो बढ़त में कन्वर्ट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। सो गाइस अब बात करेंगे इसके करंट प्राइस की, आज इसमें क्या हुआ है और इसके पैटर्न्स की। तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए Hathway cables and Datacom limited के बारे में हम बात कर रहे हैं और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखो तो उस क्लोजिंग कहाँ पर दी है, यहाँ पर बाईस रुपये साठ पैसे पर स्टॉक क्लोजिंग देता हुआ नजर आ रहा है। लगभग पैंसठ पैसे तक स्टॉक में गिरावट है और देखा जाए टू पॉइंट एटी परसेंट के हिसाब से स्टॉक नीचे की ओर गिर गया है गाइस। और देखा जाए ऐसे ही यहाँ पर अगर हमें आज गिरावट काफ़ी बड़ी देखने को मिले, जिसके रिजल्ट्स के हिसाब से जो हमें लग रहा था ना कि काफ़ी बड़ी गिरावट आएंगी, बट वैसा नहीं हुआ। एकदम स्मूथ तरीके से स्टॉक में एक हल्की सी गिरावट है, बट कल एक बढ़त हो सकती है। और गाइस वही अगर देखा जाए हाथवे केबल्स में बड़े आगे तो charts को समझना इंपॉर्टेंट हो जाता है। और हाथवे केबल्स के अगर charts को अगर देखा जाए तो गाइस यहाँ पर आपको चीज़ देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर ये साइडवेज कंसोलिडेट कर रहा था और बिल्कुल यहाँ पर हमें ब्रेकआउट मिला। ब्रेकआउट के बाद ऊपर गया था, ये रिटेस्ट नहीं किया तो ये रिटेस्ट करके ऊपर की ओर जा सकता है। इस पर्टिकुलर लेवल को अगर देखो तो यहाँ पर भी दो कैंडल्स बनी, यहाँ पर एक कैंडल बनी है। तो यहाँ पर अगर देखा तो इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेगा और यही से ये ऊपर जाने की बिल्कुल तैयारी में रहने वाला है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। और देखा जाएगा इस यहाँ पर अगर ये एक बिग लेवल है, हम इसे बिग लेवल कहते हैं, एक बिल्कुल फॉलिंग वेज जैसा पैटर्न है। और फॉलिंग वेज पैटर्न में आपको बताया गया है इस रेजिस्टेंस सपोर्ट का गेम यहाँ पर चलते रहता है और रेजिस्टेंस सपोर्ट यहाँ पर भी हमें देखने को मिले हैं हाथवे केबल्स में। वही गाइस हम बात कर रहे हैं यहाँ पर अगर हमें ब्रेकआउट मिल जाता है तो बड़ी यहाँ पर उछाल आ सकता है और चालीस रुपये से पचास रुपये तक तो स्टॉक जाएगा ही जाएगा। और गाइस वही अगर देखो तो यहाँ पर जो लॉन्ग टर्म के हिसाब से टारगेट है seventy two point zero five rupees के आसपास का टारगेट यहाँ पर हमारा रहने वाला है। और अगर देखो तो यहाँ पर सेवेंटी टू रुपीज़ के प्राइस से स्टॉक नीचे की ओर गिरा है। यहाँ से बढ़ने में टाइम नहीं लगेगा गाइस, यहाँ से बढ़ने में टाइम नहीं लगेगा और बिल्कुल ये स्टॉक तगड़े रिटर्न देने वाला है। वही अगर देखा जाए पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर पंद्रह पैसे तक स्टॉक में यहाँ पर एक गिरावट है zero point sixty six percent के हिसाब से। और गाइस वही अगर देखा जाए एक महीने में स्टॉक दो रुपये चालीस पैसे तक यहाँ पर बढ़ा है eleven point eighty eight percent के हिसाब से। वही अगर देखें छः महीने में स्टॉक में क्या हो रहा है तो यहाँ पर फोर पॉइंट फिफ्टीन परसेंट तक रुपीज़ तक स्टॉक में गिरावट है और fifteen point fifty one percent के हिसाब से स्टॉक गिरा था। वही अगर देखो तो आज क्या स्टॉक में देखने को मिला, बाईस रुपये अस्सी पैसे पे हुआ था ओपन। यहाँ पर लो लगाया, हाई लगाया इसने बाईस रुपये पचानवे पैसे का और लो लगाया बाईस रुपये बीस पैसे का। तो यहाँ पर स्टॉक ने अच्छा खासा यहाँ पर ये ट्रेड भी कर रहा था। और देखा जाए यहाँ पर three point ninety seven thousand crore का ट्रेड वैल्यू है और नाइनटीन पॉइंट सिक्सटी नाइन का, सॉरी गाइस यहाँ पर थ्री पॉइंट नाइन्टी सेवन का यहाँ पर थाउजेंड करोड़ का यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ट्रेड।
जो मार्केट कैप और मार्केट कैप के हिसाब से तो एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि एक मिड कैप स्टॉक है और 19.69 का यहाँ पर पी रेशियो भी है। और गैस फिफ्टी टू वीक्स के हाई की अगर बात करूँ तो 34.80 का यहाँ पर हाई है और 19.60 का यहाँ पर लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। वही गाइस अगर बात करें रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल्स के बारे में तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर तेईस रुपये तिरपन पैसे का है। सेकंड रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तेईस रुपये बयासी पैसे का। थर्ड रेजिस्टेंस लेवल तेईस रुपये अठानवे पैसे का देखने को हमें मिल रहा है। सो गाइस अगर बात करें अगर यहाँ पर सपोर्ट लेवल्स की तो तेईस रुपये जीरो आठ पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है। सेकेंड सपोर्ट लेवल बाईस रुपये बयानवे पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल यहाँ पर बाईस रुपये तिरसठ पैसे का है। तो बिल्कुल ये बढ़ रहा है और गाइज वही अगर देखा जाए यहाँ पर जो प्राइस परफॉर्मेंस है काफ़ी अपसाइड डाउन इसमें देख रहे हैं। सो, वही अगर देखें यहाँ पर अपसाइड डाउन्स में वन वीक का तो प्लस में है zero point forty five percent, one month का seven point fourteen percent plus में है, थ्री मंथ्स का देखा जाए minus fifteen point zero nine percent यहाँ पर माइनस में है, ईयर एंड हाफ का फिर से प्लस में आ गया two point seventy four percent, year का देखा जाए माइनस में चले गया minus twenty nine point seven eighty percent और थ्री इयर्स का देखा जाए minus twenty seven point zero seven percent है माइनस में। और वही गाइस अगर देखा जाए ट्रेड वैल्यू तो 80 लाख के आसपास का ट्रेड वैल्यू है और यस्टरडे की अगर बात करूँ 86 लाख के अबव का ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी है 44 लाख। और वही अगर देखा जाए वन वीक का एवरेज तो वन करोड़ का ट्रेड वैल्यू है 47 लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वन मंथ के एवरेज में 56 लाख का ट्रेड वैल्यू 27 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। अब बात कर ले अगर कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े तो 84 परसेंट तक लोग बिल्कुल बाई के लिए कह रहे हैं और 5 परसेंट लोग जो है सेल के लिए कह रहे हैं और 11 परसेंट लोगों की ओर से कहा जा रहा है होल्ड के लिए। रेवेन्यूज नेट प्रॉफिट यहाँ पर भले ये बस इनमें चेंजेस आएंगे बट शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देखें तो वही की वही है, 75 परसेंट की होल्डिंग है यहाँ पर वह प्रमोटर्स की। और गाइस वही अगर देखा जाए यहाँ पर F I S D I S की होल्डिंग भी है, एफ I S अपनी होल्डिंग बढ़ाए और यहाँ पर अगर देखा जाए तो एफ I S है six point fifty nine percent के साथ और डी I S भी होल्डिंग बढ़ाएगा आने वाले टाइम में four point seventy seven percent अभी तो होल्डिंग दिखाई दे रही है। पब्लिक होल्डिंग अगर देखी जाए थर्टीन पॉइंट यहाँ पर सिक्सटी थ्री परसेंट की होल्डिंग देखने को मिल रही है। सो गाइस वीडियो आपको अगर पसंद आया वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.